Hello everybody, welcome to Shreshth classes. मैं निखिल गोयल आप सभी के लिए आज एक बारी बहुत एनर्जी और बहुत बढ़िया कंटेंट के साथ Strength of material को शुरू करने के लिए इस प्लेटफॉर्म पर बना हूं। उम्मीद करता हूं सबसे पहले तो आपकी खुशहाली की और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, जैसा कि आप सभी को पता है, बहुत मशक्कत करने के बाद हम लोग Strength of material के लेक्चर नंबर वन के स्टार्टिंग वाले पॉइंट पर आ चुके हैं। मैं बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगा और थ्योरीज के साथ साथ जो भी आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस चाहिए, आपको नोट्स चाहिए, आप लोगों को यूनिक क्वेश्चन चाहिए। क्या होता है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो हो जाते हैं, कुछ किताबों के कुछ क्वेश्चन तो हो जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं जो आपको किताबों में नहीं मिलेंगे, वो सिर्फ मेरे कंसेप्ट पर ही आपको मिलेंगे। तो वो क्वेश्चन भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने के लिए इस चैनल पर आया हूं। बहुत अच्छे से पढ़ाई करेंगे और आप देखना कि धीरे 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 तुम लोगों में बहुत सारी इंप्रूवमेंट भी होती रहेगी और कॉन्फिडेंस भी आता रहेगा। आज के इस सेशन में मैं आप लोगों को स्टार्ट करने से पहले कुछ ऐसा बताऊंगा कि क्या पैटर्न रहने वाला है और कैसे कैसे आप लोगों को चीजें मेरे साथ मिलती रहेंगी, सिलेबस क्या है सोम का, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगा और 10 दिन की गारंटी लेता हूं, 10 दिन के अंदर तुम लोगों को सोम के अंदर एक कॉन्फिडेंस अलग लेवल का आएगा पक्का। तो फिलहाल शुरू करता हूं। शुरू करने से पहले I want from everybody that आप मेरे को एक बार थम्स अप कर दीजिए, मेरी आवाज आप लोगों को प्रॉपर आ रही है, बोर्ड आपको एकदम अच्छे से क्लैरिटी के साथ दिख रहा है, so that I can start in the flow. Okay, जल्दी से आप लोग मेरे को थम्स अप कर दीजिए लेडीज एंड जेंटलमैन कि सब कुछ ओके है ना। ओके चल, तो सबसे पहले तो बात आती है यहां पर मेरे बच्चे कि what is the syllabus of the strength of material. हमारे Strength of material के अंदर 12 चैप्टर आते हैं, वैसे इंक्लूड होते हैं 13 चैप्टर, लेकिन जब हम लोग Civil Engineering की बात करते हैं तो Civil Engineering में Strength of material के 12 चैप्टर इंक्लूड है, एक चैप्टर कंक्लूड नहीं किया गया है जिसको हम लोग शाफ्ट और टॉर्जन का नाम देते हैं। कहोगे तो लास्ट में मैं टॉर्जन और शाफ्ट आप लोगों को पढ़ा दूंगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, बट जो 12 मेजर चैप्टर है वो आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है। properties of metal से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं और आगे की तरफ लाइन वाइज ही चलेंगे, सिक्वेंशियल मैनर में चलेंगे ना तो चीजें ज्यादा अच्छे से समझ में आएंगी। ये पहला चैप्टर रहेगा, ये दूसरा चैप्टर रहेगा।
उसके बाद shear force and bending moment, one of the most important chapter और one of the most favourite chapter of the students, जो जनरली बहुत सारे बच्चे लाइक करते हैं। अपन बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे इसको। उसके बाद चौथा चैप्टर आएगा centroid and moment of inertia, फिर bending stress in beams, shear stress in beams, principal stress. थोड़ा डिफिकल्ट है बट इंपॉर्टेंट है। अगर आप SSC JE की या STATE SSC की या GATE की और ESE की बात करोगे ना, तो प्रिंसिपल स्ट्रेस के क्वेश्चन ज्यादातर आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। हाँ, तो एक अच्छा टॉपिक है और एक अच्छा चैप्टर तुमको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद डिफ्लेक्शन इन बीम्स तुमको मिलेगा। यहाँ पर एक मुश्किल चैप्टर, मोस्ट डिफिकल्ट जो मैं कहता हूं सोम के अंदर अगर कुछ है तो मोस्ट डिफिकल्ट डिफ्लेक्शन होता है। तो इसको हम सबसे ज्यादा टाइम देने वाले हैं, क्योंकि मैंने देखा है 90% of the students have problem in this particular topic. आप कितना ही पढ़ा दो, लेकिन फिर भी जब डिफ्लेक्शन के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं ना, हम लोग तो जेई की तैयारी करेंगे तो जेई में तो इतना मुश्किल नहीं आता है। जेई में तो जो मैं बताऊंगा 95% उसी में से आएगा। लेकिन whenever we are going for GATE और ESE पैटर्न ना, तो बहुत सारे बच्चे तो पढ़ने के बाद भी क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाते। तो most difficult chapter of SOM is deflection in beams. We are going to discuss in detail. उसके बाद मेरे पास आता है प्रेशर वेसल, इजीएस्ट अप्रोच, मतलब एक घंटे में पूरा चैप्टर ही कंप्लीट हो जाता है। प्रेशर वेसल तो बहुत छोटा सा और बहुत आसान है, तो अपन इसको भी पढ़ेंगे। थ्योरीज ऑफ स्प्रिंग इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं भी पढ़ेंगे तो काम चलेगा, फिर भी बता दूंगा मैं आप लोगों को। Theories of column most important chapter. आप लोग GATE की तैयारी करोगे ना अगर, तो आप देखोगे पिछले 15 से 20 साल से पता नहीं GATE को ऐसा क्या प्यार है इस पर्टिकुलर टॉपिक से, इस पे क्वेश्चन हमेशा आता है। एक ना एक क्वेश्चन, एक ना एक क्वेश्चन आपको कॉलम पे जरूर मिलेगा जब आप लोग बात करते हो GATE एग्जाम की, GATE या ESE. जेई में मर्जी होती है आए चाहे ना आए, बहुत आसान है, ज्यादा इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट तो है, ज्यादा मुश्किल नहीं कहूंगा इसको मैं, हो जाता है। उसके बाद आता है शियर सेंटर। शियर सेंटर भी एक मीडियम अप्रोच का चैप्टर है। लास्ट वन है शियर सेंटर। मैंने लास्ट में इसलिए लिखा शियर सेंटर को क्योंकि शियर सेंटर का जो कंसेप्ट है वो बहुत आसान है, शियर सेंटर की अप्रोच जो है वो बहुत आसान है, लेकिन शियर सेंटर का जो एनालिसिस है ना 3 डिग्री, वो बड़ा मुश्किल है भाई, वो समझ नहीं आ पाता ढंग से, और उससे रिलेटेड जो आपके ए लेवल के क्वेश्चन आते हैं वो डिफिकल्ट होते हैं। जेई की तो मैं गारंटी ले रहा हूं आपसे, कि 98 99% जेई के क्वेश्चन हमारे सिलेबस में से आने वाले हैं, जो हम बोर्ड पे पढ़ लेंगे उसी में से आएगा। लेकिन एई के लिए ना थोड़ा अप्रोच अलग बना देता है। उसमें क्या होता है कि मैं आपको समझाऊंगा या पढ़ाऊंगा, मैं अपना दिमाग लगाऊंगा, मैं अपनी चीजें आप लोगों को बताऊंगा, तो आप देखेंगे कि एई के अंदर जो अप्रोच होती है वो फॉर्मूला बेसिस अप्रोच नहीं होती, वो ऑनलाइनर अप्रोच नहीं होती, वो अप्रोच आप लोगों के कंसेप्ट क्लियरेशन होती है भाई कि आपको कितनी चीजें क्लियर हैं, आप कितना सोच सकते हो, वहां पे ये चीज जाके डिफिकल्ट होती है। तो अभी बिल्कुल बेसिक से ही चलना, ठीक है ना, और जो जो मैं बताता रहूंगा वो वो चीजें आप वन लाइनर के साथ साथ उसके कंसेप्ट को समझना। आज के लेक्चर में तुमको दिख जाएगा कि हाँ मजा आने वाला है, ठीक है। तो आगे मेरी बात आती है यहां पर कि दिस इज आवर स्पेशलिटी कि हम लोग आप लोगों को यूनिक क्वेश्चन देने वाले हैं। ये मेरी टारगेटेड चीज रहेगी, कैसा पैटर्न रहेगा। मैंने जो अभी तक यूट्यूब पर देखा है वो ट्रेडिशन भी मैं चलाऊंगा, उससे अलग तो जा नहीं सकता, लेकिन कुछ चीज मैं यूट्यूब से जो आप लोगों को अभी तक मैंने दी या और टीचर्स भी दे रहे हैं या और चैनल भी दे रहे हैं, उससे थोड़ा अलग दूंगा। वो अलग क्या है, I will provide you each and everything regarding lecture. इसमें कोई शक नहीं है कि मैं आप लोगों को लेक्चर में काफी कुछ बता दूंगा। हंड्रेड परसेंट तो देखो कोई भी नहीं देता और ना दे सकता। वैसे तो Civil Engineering बहुत वास्ट है, अगर मैं सब कुछ आपको पढ़ा दूंगा ना Civil Engineering में, तो मेरी नजर में आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी ढंग से नहीं कर पाओगे। नहीं, civil engineering is actually a huge syllabus in itself. तो उसमें से क्या होता है ना, दो चीजों की जंग होती है, एक होता है क्वालिटी, एक होता है क्वांटिटी। सो, अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो you can not go with quantity, because आपको भी पता है कि एक इंजीनियर को जितना टेक्निकल पढ़ना पड़ता है उतना ही नॉन टेक्निकल भी पढ़ना पड़ता है। और टेक्निकल तो कॉप अप हो जाता है लेकिन नॉन टेक्निकल कॉप अप नहीं हो पाता, वो नहीं हो पाता हमसे। हमारी सबसे बड़ी कमजोरी नॉन टेक्निकल होती है। तो दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए ना मैं आपको सब कुछ नहीं देख सकता। सब कुछ दूंगा तो शायद आप पढ़ भी नहीं पाओगे, क्योंकि सब कुछ में तो अब जैसे सॉइल मैकेनिक्स तो मुझे मास्टर्स तक की आती है, वो जरूरत नहीं है ना। इवन बैचलर्स की भी सारी के सारी सब्जेक्ट आपको पढ़ने की जरूरत नहीं होती। तो क्वालिटी और क्वांटिटी में से मैं जो ऑप्ट करने वाला हूं, I will provide you the quality. Quality के चलते मेरी तरफ से दो कमी आपको मिलेंगी। एक कमी ये होगी कि भाई आपको हंड्रेड परसेंट कंटेंट नहीं दे सकता मैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो बनता भी नहीं है। आपको मैंने बताया क्यों।
दूसरी मेरी तरफ से एक कमी जो आ रही है वो नोट्स जो होंगे वो नॉन डाउनलोडेबल होंगे। मैं नोट्स को डाउनलोड नहीं करवाऊंगा, मैं नोट्स को प्रिंट नहीं करवाऊंगा, नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा लेकिन डाउनलोड नहीं हो पाएंगे। ये चीज मैंने बहुत सोच समझ के रखी, क्योंकि मैं आपको बता दूं, मैंने ज्यादातर बच्चों को ऐसा देखा और सिलेक्शन किन का हुआ और किन का नहीं हुआ, उनकी कुछ बातों को ध्यान में रखते हुए मैंने ऐसी एनालिसिस करी है और फिर ये चीज लाया हूं कि मैंने देखा अगर मैं नोट्स आप लोगों को पीडीएफ टेलीग्राम के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू दे भी देता हूं ना, ज्यादातर बच्चे डाउनलोड करके अपने पास स्टोर रख लेते हैं। मोबाइल थोड़ी भरना है भाई। <laughs> नहीं, आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा अकॉर्डिंग टू मी, मैंने जब तैयारी करी और भी लोगों ने तैयारी करी और जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ, जो मेरे से पर्सनली मतलब मिले और पर्सनली जिन्होंने मुझे बताया और स्ट्रेटेजी पूछने पर फिर उनसे मैंने बात करी जब, तो दे टेल कि भाई हम लोग लिख कर तो पढ़ते थे, they have each and everything written in their notebook, और जब मौका मिलता था तो वो उसको रिवाइज कर लेते थे। और जो चीज आप डाउनलोड कर रहे हो ना, you can not get that thing up to that extent कि आप लोगों के दिमाग में वो बस जाए। देखो लिखने से ज्यादा फर्क आता है, इसीलिए I just want from your side कि आप चीजों को लिखो। बहुत ज्यादा नहीं पढ़ाऊंगा, डेली के लिमिट के हिसाब से पढ़ाऊंगा, 50 से 60 मिनट तक की क्लास डेली करूंगा, इससे ज्यादा नहीं करूंगा, और उसमें कितना कोई पढ़ा देगा ना। तो आप लोग कोशिश करना कि लिखना उसको, और लिखने के बाद गारंटी तो मेरी है कि यूनिक तो यूनिक ही है वो। उसके बाद आती है स्पेशलिटी की, लेक्चर्स की स्पेशलिटी क्या रहने वाली है। हर सेशन के बाद क्वेश्चन सेशन होगा। आज तो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आज तो पहली क्लास हो गई, आज के पढ़ाए हुए के बिहाफ पर और कल जो पढ़ा दूंगा उसके बिहाफ पर, दोनों के बिहाफ पर डेली 10 से 15 क्वेश्चन आप लोगों को मेरी तरफ से मिलेंगे। और ये 10 से 15 क्वेश्चन जो हैं ये प्रीवियस ईयर भी हो सकते हैं, ये बुक्स के भी हो सकते हैं, और यूनिक क्वेश्चन है तो इसमें 6 से 7 क्वेश्चन मेरे पर्सनल मिलेंगे, जो किताब में तो मिल सकते हैं बट वो बहुत खोजने के बाद मिलेंगे और वो मुश्किल होंगे, बहुत ज्यादा, बहुत मुश्किल होंगे वो क्वेश्चन। तो ये मेरी आप लोगों को स्पेशलिटी मिलेगी कि जो क्वेश्चन का लेवल मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूं, कल से डेली आपको मिलेगा, वो बहुत अच्छे लेवल का क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है ना, जिसको सुनने के बाद आपको डायरेक्ट आंसर कभी नहीं मिलेगा। You need to think about that in a 360 degree way, आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं सारी तरफ सोचना पड़ेगा तो जाके आंसर करोगे। और सही अप्रोच यही है। आप देखोगे कि ये जो क्वेश्चन मैं आपको दूंगा ना छह सात, ये आपके दिमाग को तो हिला देगा। ये सच है कि हो सकता है you will be going to irritate, आप बहुत मतलब अपने आप में ना गुस्सा हो जाओगे, क्या दे रहा है ये, थोड़ी जेई का लेवल आता है भाई। जेई में तो भाई डेफिनेशन आती है, जो लिखवा दिया उसी में से पूछता है। अरे why are you just preparing yourself for JEE exam, you need to go somewhat higher ना। So I tell you each and everything regarding JEE as well as regarding AE. तो आप जेई की तैयारी ना चाह के भी कर लोगे और एई की तैयारी हो जाएगी। मैं कुछ ऐसा चलूंगा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा कॉप अप करना अपने आप के साथ, मेरे साथ तो कर ही लोगे, ठीक है। चल तो शुरू करो फिलहाल। एक बार शुरू करने से पहले प्लीज इंश्योर ना, is everything okay with you and me. और एक टारगेट दूं छोटा सा, फिर उसके बाद एक खुशखबरी भी दूंगा आप लोगों को। अभी वीडियो का टारगेट देता हूं आप लोगों को कि मेरी तरफ से आज की वीडियो के लिए आप लोगों को सौ लाइक्स लाइव पे, लाइव लाइव के दौरान आपको हंड्रेड लाइक्स करने हैं। अगर आप ऐसा कर देते हो, अगर आप ऐसा कर देते हो, so I will provide you one liner आपके पढ़ने के लिए, ठीक है। किसी एक सब्जेक्ट का दे दूंगा मैं आपको पढ़ने के लिए कुछ समय के लिए। सो ये आपका आज का छोटा सा वीडियो पे टारगेट रहेगा। आधे से ज्यादा तो आप कर चुके हो, you can do this. अगर आप करते तो अच्छा लगता है मेरे को, क्योंकि आपको पता है मैंने नया चैनल ओपन किया है और ये नया चैनल सिर्फ आप ही लोगों के लिए, क्योंकि मैंने देखा कि इंडिया के अंदर कई ऐसे बच्चे यार, मैंने आपको स्टोरी बताई होगी नमन की, बहुत जल्दी मैं लेकर आऊंगा उसको चैनल पर, वो तो बिल्कुल नहीं पढ़ता था, उसका भी सिलेक्शन हो गया और बाद में मुझे कहता बस आपकी लेक्चर देखता था, आपकी बताई हुई बातों पे ही चला था मैं तो। मुझे कई बार तो खुद में भरोसा नहीं होता, how can this be possible. एक स्टूडेंट है मेरा युवराज सिंह गोहिल, आज गुजरात में इरिगेशन डिपार्टमेंट में एई है वो, अभी लास्ट ईयर उसका सिलेक्शन हुआ था। मुझे पता नहीं था वो मेरा स्टूडेंट है। एक दिन अचानक कॉल आता है मेरे पास, सर I am युवराज। अब मैं तो बिल्कुल स्टूडेंट की तरह ही ट्रीट करूंगा ना यार, मेरे को क्या मतलब। Sir I am your student, okay sir मेरे को आपका वन लाइनर लेना है। मैंने कहा अच्छी चीज है, आप अमेज़न से ले सकते हैं या मेरे नंबर पे पे कर दो, मैं आपको भिजवा दूंगा। सर मुझे फ्री में चाहिए। अचानक से ऐसे ही बोला मुझे फ्री में चाहिए। मैं कहा यार ऐसे थोड़ी होता है। <laughs> तो फिर उसने बताया सर एक्चुअली मैं आपसे ही पढ़ा ऑनलाइन, आपकी नॉलेज बूस्टर मैंने देखी, मैंने आ, निकाली थी पुराने चैनल पे, तो मेरा एई में सिलेक्शन हो गया सर इरिगेशन डिपार्टमेंट पे, और ये बुक बस मुझे पढ़ने के लिए चाहिए ताकि और प्रिपेयर कर सकूं। तो मैंने उसको वो बुक दी और टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट ही भिजवाई उसके घर पे, बल्कि फिर वो पैसे दे भी रहा था तो मैंने लिए नहीं। वो सब यार एक अच्छा लगता है ना कि एक बच्चा ऑनलाइन पढ़ पढ़ के, मुझे पता भी नहीं है, वो सिलेक्ट हो गया और उसके बाद मुझे बता रहा है।
और सबसे बड़ी ताज्जुब की बात मुझे ये सुनाई दी उसी बच्चे से कि वो पढ़ाई नहीं करता था, सिर्फ वो जॉब करता था, वो जॉब के साथ साथ पढ़ाई कर रहा था ऑनलाइन। दैट्स द डेडिकेशन और वो टाइम मैनेजमेंट जो मैंने देखा, जब के बाद से मुझे अपने आप में बिलीव हो गया कि you can also do that. अगर मैं उस कंटेंट को देकर तुम्हारा सिलेक्शन करा सकता हूं ना, तो जो मैं अब देने वाला हूं उसमें तो पक्का हो जाएगा, पक्का। So ladies and gentleman, today we are going to start about the new chapter and very basic chapter of strength of material. Its name is actually known to be as properties of material. इसको शुरू करने से पहले मैं जरा आपके साथ बेसिक चीजें डिस्कस करता हूं। सबसे पहले मेरे पास एक शब्द आया Strength of material. इसका मतलब क्या है? अगर मैं बात करूं Strength of material, देखो आपको भी पता है कि ये एक ऐसा चैप्टर है जो Civil Engineering और मैकेनिकल इंजीनियरिंग दोनों में देखने को मिलेगा। तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से समझकर चलते हैं कि ये Strength of material आपको बता क्या रहा है या बताने की कोशिश क्या कर रहा है। If I am going with the term of civil engineering, I know that strength का मतलब होता है ताकत, और ताकत कभी भी किसी भी चीज की जब भी दिखती है जब मैं उसके ऊपर कोई लोड डालता हूं। आप असल जिंदगी की भी बात करो तो भाई अच्छे समय में तो दुनिया हंसती खेलती है, अच्छे समय में तो सबके मुंह पर खुशहाली होती है, अच्छे समय में तो सारे काम अच्छे होते हैं। असली इंसान की मजबूती जब ही पता लगती है, उसकी स्ट्रेंथ जब ही पता लगती है, उसकी जिंदा दिली जब ही पता लगती है जब बुरे समय में कैसा व्यवहार करता है। सच बात है, ये प्रकृति का नियम है। किसी का टाइम गंदा हो, अब टाइम सबका गंदा आता है, सबका अच्छा आता है, ये तो जीवन है, उसूल चलता रहता है। इंसान की पहचान जब ही होती है जब बुरे समय में लोगों के साथ व्यवहार कैसा करता है, चेहरे पे मुस्कान बरकरार है कि नहीं है और जिंदा दिली दिख रही है कि नहीं दिख रही। ठीक इसी तरीके से यहां पर समझते हैं, आपके पास एक मटेरियल है, अभी ये मटेरियल अपने आप में रखा हुआ है, suppose this is the marker, रखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। इस मार्कर पे अगर मैं एकदम से मुक्का मार दूं, जाहिर तौर पे मार्कर टूट जाएगा। और वही अगर मार्कर की जगह कोई स्टील की रॉड रख दूं, लोहे की रॉड रख दूं और मुक्का मारूं, अब की बार हाथ टूट जाएगा। तो क्या है दोनों में फर्क? दोनों में फर्क आया कि जब मैंने इस मटेरियल के ऊपर एक लोड डाला, तो लोड के डालने के बाद इस मटेरियल पे लोड का इफेक्ट क्या आया और उस इफेक्ट के प्रति इस मटेरियल का बिहेवियर क्या आया। तो आप मेरी बात को समझ रहे?
When the load is being acted upon any material, then the effect of load over that material and the behavior of material towards that effect, उन दोनों की बातों को आपको समझना है। आपके पास एक मटेरियल है, मेरी बात को समझना, मैं क्या कह रहा हूं, ये अच्छी चीज बता रहा हूं। आपके पास एक मटेरियल है, आपने उस मटेरियल पे किसी तरह का कोई लोड लगाया, लोड लगाने के बाद उस मटेरियल पे कोई इफेक्ट आया, उस लोड के इफेक्ट को अंग्रेजी भाषा या टेक्निकल भाषा में एक नाम दिया गया है जिसको हम लोग कहते हैं स्ट्रेस। और उस स्ट्रेस के प्रति जो मटेरियल का व्यवहार होता है ना, उस स्ट्रेस के प्रति जो मटेरियल का व्यवहार होता है, कौन सा व्यवहार? रेजिस्टिव व्यवहार। कहने का मतलब है रोकने के लिए, उस लोड के इफेक्ट को रोकने का जो एक नेचर होता है मटेरियल का, उसी मटेरियल के नेचर को हमने कहा है strength. That is actually known to be a strength. तो सोम के अंदर पढ़ना क्या है? सोम के अंदर आपको केवल दो चीजों को पढ़ना है। एक आपको पढ़ना है अपने लोड के इफेक्ट को, और एक आपको पढ़ना है अपने मटेरियल के बिहेवियर को, कि वो मटेरियल का बिहेवियर कैसा है। सिर्फ दो चीजें आपको पढ़नी है, और इन्हीं दो चीजों के पूरे के पूरे कॉम्बिनेशन को असल में हम लोग मेरे प्यारे बच्चे नाम देते हैं सोम। इसी को हम लोग Strength of material का नाम देते हैं। एक चीज पूरी सोम के अंदर रिलेट करते हुए पढ़ना, कभी कंफ्यूज मत होना कि एक पर्टिकुलर फेलियर कंडीशन से पहले, नोट करके लिख लो ये बात आप लोग अभी, before the failure condition, before the failure condition या फेलियर से पहले मैं कह देता हूं प्लास्टिक कंडीशन, इसके बारे में मैं अभी 10-15 मिनट बाद पढ़ाऊंगा। Stress is directly proportional to strength, stress is directly proportional to strength. जैसे मैं एक आपको उदाहरण देता हूं, आपके पास एक आ, कोई भी मटेरियल है, उस मटेरियल पे आपने खिंचाव लगाया। ऑब्वियसली जब आप किसी भी चीज को खींचते हो तो खींचने पर उसके अंदर एक इफेक्ट पैदा होता है, खिंचाव इफेक्ट, जिसको आप लोग टेंशन का इफेक्ट कहते हो, टेंसाइल स्ट्रेस। आपका मटेरियल है, आप खींच रहे हो, हर मटेरियल खींचने पे खिंच जाता है, लेकिन छोड़ने पे वापस भी आ जाता है। लेकिन अब की बार आपने उस मटेरियल को थोड़ा ज्यादा खींच दिया, जब आपने उस मटेरियल को थोड़ा ज्यादा खींचा ना तो वो लंबा हो गया। तो लंबा क्या हुआ, अब वो वापस नहीं आ पा रहा, परमानेंटली लंबा हो गया भाई, अब वापस नहीं आ पा रहा। तो वो परमानेंटली लंबे होने को कहते हैं प्लास्टिक कंडीशन। जब तक लोड लगा रहे थे, अब समझो शुरू में थोड़ा सा लोड लगाया था तो थोड़ी सी ताकत शो कर रहा था वो, ओवरलोड लगाया और ताकत शो करने लग गया, ओवरलोड लगाया आपका मटेरियल आपको उतना ज्यादा रोकने लग गया, अब ढीठ हो तुम भी, तुमने ओवरलोड लगाया मटेरियल खींच गया। अरे यार, तो दो कंडीशन आती है, इलास्टिक और प्लास्टिक। हो सकता है पता भी हो, नहीं पता तो मैं बता दूंगा। तो with in the elastic limit और बिफोर द प्लास्टिक लिमिट आपके मटेरियल का strength is directly proportional to strain होता है। इसको याद कैसे करोगे और इसको समझोगे कैसे? सुनो, तुम्हें पता है इलास्टिक लिमिट की बात चल रही है ना, पता है ना इलास्टिक लिमिट? नहीं पता तो घबराना मत, बस इसको सुन लो, दस मिनट बाद आ जाएगा। ये क्या है? ये तो है एक्शन, और ये क्या है? ये है रिएक्शन। अच्छा भाई, एक्शन पता है क्या करते हो तुम? लगाते हो, साउथ वाले एक्शन मूवी लगता है एक्शन, लेकिन रिएक्शन क्या होता है? जो तुम्हारे ऊपर लगता है या तुम्हें रोकता है, या तुम्हें रोकता है, आप समझ रहे हो? तो स्ट्रेंथ क्या है? ये तमिलनाडु पीएससी का क्वेश्चन है भाई आप लोगों का। स्ट्रेंथ क्या है? Can I say that it is also known to be as the resistive stress? हाँ, स्ट्रेंथ क्या है? स्ट्रेंथ आप लोगों का रेजिस्टिव स्ट्रेस के नाम से भी जाना जा सकता है, है ही, कोई अलग बात थोड़ी है। असर्शन रीजन का क्वेश्चन है भाई, हल्के में मत लेना, जो बताना था बता दिया, बाकी डिटेल अभी चलता हूं। तो आपको यह समझ आया इंट्रोडक्शन के मामले से कि आप लोगों का सोम दो चीजों के बनके मिला है, लोड और बिहेवियर। जो लोड का इफेक्ट आता है और उस मटेरियल का इफेक्ट के प्रति क्या बिहेवियर होता है, इन दोनों के पूरी एनालिसिस को सोम का नाम दिया गया। तो सोम के अंदर सबसे पहले मैंने ये बताया कि स्ट्रेस जो है वो आपका एक्शन है और स्ट्रेंथ जो है वो रिएक्शन है। एक्शन आप लगा रहे हो, रिएक्शन वहां से लग रहा है। तो resistive stress is actually strength, जिसको अंग्रेजी भाषा में क्या कहते हैं? ताकत। चल एक बारी थम्स अप करना, समझ आया कि नहीं आया? क्वेश्चन है एक नंबर का, हल्के में मत लेना, जल्दी से। क्या लिख दिया सर आपने? स्टार्टिंग में वन लाइनर बनाया था पीडीएफ फॉर्म में, बाद में बुक निकाला है, दोनों में डिफरेंट है, कुछ सेम है, बिकॉज मैंने स्टार्टिंग वाला परचेज किया था, जो अब वाला है ना वो तो अवेलेबल ही नहीं होगा शायद, क्योंकि स्टॉक हो चुका है खत्म। अब आएगा बीस दिन बाद, पच्चीस दिन बाद नया आएगा, उसको लेना अगर लोगे तो, क्योंकि उसमें बहुत कुछ ऐड कर रहा हूं मैं, उसी में लगा हुआ हूं आजकल। तो ये चीज क्लियर हो गई। ये Shreshth classes solution हमारा ही चैनल है और इसके बारे में बाद में बताता हूं आपको। क्लियर? चलो आगे चलते हैं। अब कुछ बेसिक बेसिक चीजें आती हैं। First of all I need to discuss all the things with you. What are those things? सबसे पहले मेरे पास एक टर्म आती है that is called normal stress, या सिंपल आता है स्ट्रेस। देखो स्ट्रेस की लंबी चौड़ी गाथाएं सबको पता है, Stress is defined as force upon area, stress is tensile stress के compressive stress अंदर से पैदा होता है। I don't know anything about that, I just know one sentence. और जितना छोटे में समझ सको समझना, चीजें जल्दी याद होती हैं, ठीक है। स्ट्रेस क्या है? Stress is defined as load effect, और I will say that effect of load. आप किसी भी चीज पे जब लोड डालते हो ना, लोड किसी भी चीज पे जब डालते हो, मैंने कहा मान लो आपके पास एक रॉड है, इस पर्टिकुलर रॉड को आपने खींचा, यहां से भी खींचा और यहां से भी खींचा। अब आपको पता है भाई, जब आप किसी भी चीज पे लोड लगा रहे हो, खींच रहे हो, खींचने के लिए फोर्स लगता है ना। लोड क्या होता है? लोड होता है फोर्स। तो जब किसी भी चीज पे फोर्स लगाते हैं तो इस फोर्स के कारण इस बॉडी के अंदर एक इफेक्ट पैदा होता है, एक इफेक्ट पैदा होता है। उसी पर्टिकुलर इफेक्ट को मैं क्या नाम देता हूं? उसी को मैं कहता हूं स्ट्रेस। बस उसी को मैं नाम देता हूं स्ट्रेस। वैसे स्ट्रेस जो है वो फॉर्मूले वाइज क्या है क्या नहीं है उसके बारे में भी समझते हैं। स्ट्रेस के अगर फॉर्मूले की मैं बात करता हूं तो it is generally defined as force upon area. ये ऐसा क्यों हुआ जरा क्लियर करो। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि it has been observed practically कि आपकी बॉडी के अंदर जो इफेक्ट पैदा हो रहा है वो डिपेंड कर रहा है एरिया पे। हाँ ऐसा हो रहा है, अभी मैं समझाता हूं आपको। मैंने कहा ये आपकी एक बॉडी है and you are just applying load P over this body. आपके पास यही दूसरी बॉडी है, आपने इस पे लोड अप्लाई किया P और P, you are applying the same load over the two body and you are observing कि जो पतली थी ना बेचारी दुबली सी, वो तो खिंच गई और मोटी वाली ने पकड़ के रखा। तो ताकत किसमें आई? ताकत आई इसमें ज्यादा उसमें कम, आपको दिख रही है, कॉमन सेंस आ रही है। तो ये देखा गया असल में कि आप किसी भी चीज पे जब लोड लगाते हो ना, तो वो लोड का जो इफेक्ट है वो उसके एरिया पे डिपेंड करता है। और एरिया कौन से वाला? Cross sectional area. Area कौन से वाला? Cross sectional area. अब लोड का इफेक्ट एरिया पे डिपेंड करता है तो उसको ध्यान में रखा। अब तुम कहोगे ये फॉर्मूला क्यों आया, यही फॉर्मूला क्यों आया? तो इससे पहले नाइन्थ क्लास में एक और टर्म आप लोगों ने पढ़ी है बहुत अच्छे तरीके से, that is known to be as pressure. Same concept आप लोगों का एक टर्म पैदा कर रहा था जिसको आपने बोला प्रेशर। तो ये सेम फिनोमिना आप लोगों को प्रेशर के अंदर भी देखने को मिल रहा था कि लोड का इफेक्ट एरिया पे डिपेंड करता है, जिसके बाद प्रेशर पैदा हो रहा था। तो वो प्रेशर से मिलता जुलता ही टर्म आपके पास आया जिसको आप लोगों ने स्ट्रेस बोला है, और वो स्ट्रेस इस तरीके से रखा गया, ठीक है। तो बचपन में पढ़ा था फोर्स अपॉन एरिया होता है आपका प्रेशर, यहां पर भी फॉर्मूला वही बना फोर्स अपॉन एरिया। फर्क क्या है आप समझते हैं जल्दी जल्दी से। प्रेशर जो होता है वो हमेशा एक्सटर्नली अप्लाई होता है, हमेशा प्रेशर एक्सटर्नली लगाया जाता है, हमेशा, और ये हमेशा आप लोगों का कॉम्प्रेसिव नेचर का होता है। प्रेशर हमेशा आपका चीजों को दबाता है। हिंदी में प्रेशर को कहते ही दाब है, प्रेशर का नाम ही हिंदी में दाब होता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं तो स्ट्रेस जो है वो इंटरनली पैदा होता है, देखी जाए तो स्ट्रेस जो है वो बॉडी के अंदर पैदा होता है, प्रेशर जो है वो बॉडी के बाहर से लगाया जाता है हमेशा, और स्ट्रेस अंदर पैदा होता है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? जैसे आपने बॉडी को खींचा तो खींचने पर आपको बॉडी के अंदर के मॉलिक्यूल्स में खिंचाव मिलेगा। जैसे बॉडी है, आप अगर इस बॉडी को खींच रहे हो तो बॉडी के अंदर के मॉलिक्यूल्स में तुम लोगों को खिंचाव मिलेगा, तो वो तो कहलाएगा तुम्हारा स्ट्रेस। और अगर आप सरफेस की बात करते हो, सिर्फ सिर्फ सरफेस की बात करते हो, तो ये कहलाएगा प्रेशर। ध्यान रखना, ये बात इंपॉर्टेंट है। ठीक इसी तरीके से आपका स्ट्रेस जो है वो टेंसाइल भी हो सकता है, कॉम्प्रेसिव भी हो सकता है। तो ये आप लोगों को छोटा-छोटा सा पॉइंट ध्यान में रखना है कि प्रेशर और स्ट्रेस जो है वो एक ही घर की दो बहू हैं। एक का काम है घर को संभालना और एक का काम है घर को बिगाड़ना, दोनों तरह की है। ये जो है हमेशा दबाती है और ये जो है दबा भी सकती है और खींच भी सकती है, इसको सारे काम आते हैं, तेज है ये, ठीक है। वो अंदर पैदा करती है काम और ये बाहर से डांट देती है, बस यही, ठीक है। चलो आगे चलो। जनरली अभी मेरे पास जो बात आती है दो तरह के स्ट्रेस, स्ट्रेस और स्ट्रेन मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगा, ये तो मैं छोटा मोटा चीज बता रहा हूं, ज्यादा कुछ नहीं। मैंने कहा अभी एक टर्म आती है that is known to be as normal stress. अच्छा एक चीज और, नॉर्मल का मतलब क्या होता है? Perpendicular to surface. Always remember, आपकी सतह के लंबवत। कहने का मतलब है, सपोज आपके पास जो एक बॉडी है, अगर आप इस बॉडी पे एक फोर्स लगा रहे हो और वो फोर्स इस डायरेक्शन में लगा रहे हो, तो आपको एरिया कौन सा कंसीडर करना है? ये वाला। Always consider the area which is perpendicular to the surface. It is always called normal. देखो सरफेस के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं तो नॉर्मल स्ट्रेस। ये भी दो तरह का हो सकता है, कॉम्प्रेसिव और टेंसाइल, बच्चों वाली बात है, ये सब आपको पता है। तो बात आती है ना यहां से चीजें समझने की क्या है। सबसे पहली चीज नॉर्मल स्ट्रेस आपको पता है, कहोगे तो लिखवा दूंगा और नाम ही मेरे ख्याल में काफी है।
आप लोगों का नॉर्मल स्ट्रेस का मैं फॉर्मूले की बात करूं तो देखो सिंपल सी बात होती है, that is called force upon area, और हम लोग सिग्मा से इसको डिनोट करते हैं। सिग्मा स्ट्रेंथ का सिंबल है। यूनिट की अगर मैं बात करूं तो बहुत सिंपल है, जनरल जो यूनिट यूज होती है वो होती है न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। और डायमेंशन आप लोगों को खुद से याद रखनी है, ये आप लोगों का होमवर्क होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा कि स्ट्रेस के डायमेंशन क्या होती है, ठीक है। ये जेई में पूछता है इसलिए जरूरी है। आगे मेरी बात आती है ना कि नॉर्मल स्ट्रेस में भी दो चीजें तोड़ी गई हैं जो जनरली बच्चों को पता नहीं होता और आजकल पैटर्न में पूछ रहे हैं, स्टेट वाले पूछ रहे हैं ज्यादा। दो तरह के स्ट्रेस होते हैं, एक होता है आप लोगों का इंजीनियरिंग स्ट्रेस, एक होता है आप लोगों का ट्रू स्ट्रेस या एक्चुअल स्ट्रेस, कुछ भी नाम दे लो वो आपकी मर्जी है, या इसको आप लोग नाम देते हो एक्चुअल स्ट्रेस। अच्छा, इंजीनियर सारे हो ना, आसपास की चीजों को देखते भी सारे ही हो। यार मैंने हंड्रेड का टारगेट दिया है आप लोगों को, if you can fulfil it then you should have to do, because this is my first video on this channel. और मैं चाहता हूं कि आज भी बच्चों को पता नहीं है कि हम लोग नए चैनल पर आए हैं, धीरे धीरे पता लगेगा, आप लोग बता दोगे। लेकिन मैं चाहता हूं कि आज जितने भी बच्चे हैं या जो भी देख रहे हैं, anyhow you need to complete hundred likes target. आधे से ज्यादा कर चुके हो, कंप्लीट इट। ये मेरी तरफ से आप लोगों को एक डिमांड है, आप कुछ भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो पहली वीडियो है ना, तो पहली वीडियो पे टारगेट होना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। बात आती है कि इंजीनियरिंग स्ट्रेस और एक्चुअल स्ट्रेस में फर्क क्या है। आप लोगों ने देखा होगा जब भी आप किसी मटेरियल को खींचते हो तो मटेरियल को जैसे जैसे आप खींचते रहते हो उसका एरिया कम होता रहता है। पता है ये बात तुमको? अगर आप किसी भी मटेरियल को, सपोज ये आपका एक ओरिजिनल मटेरियल है, अगर आप इसको खींचोगे तो थोड़ी देर बाद आप देखोगे कि लंबाई तो बढ़ गई लेकिन एरिया कम हो गया। हाँ, तो अगर आप लोग एरिया को कंसीडर नहीं करते और एरिया को इंटैक्ट मानकर चलते, मतलब आप ओरिजिनल एरिया ही मानकर चल रहे हो, तो वो कहलाता है आप लोगों का आइडियल स्ट्रेस। ये एक आइडियल कंडीशन है। आपने यहां पर लिखा सिग्मा ई जो है वो फोर्स अपॉन एरिया है और एरिया कांस्टेंट है, आप कह ही नहीं रहे कि बदल रहा है। लेकिन अगर आप बहुत एक्यूरेसी पे जाना चाहते हो तो आपको पता है कोई भी चीज खिंचती है जब तो उसका एरिया कम होता है, पक्का पता है ना सबको। तो you can say that sigma true क्या होगा, वो होगा तुम्हारा फोर्स अपॉन एरिया, कौन से वाला, A plus minus delta E. अभी देखना तुम्हारा क्वेश्चन एग्जाम में कैसे पूछा था, उत्तराखंड का क्वेश्चन है, सुनना अभी। फोर्स अपॉन एरिया चेंज हो रहा है आपकी बार, बढ़ भी सकता है घट भी सकता है। अच्छा बढ़ेगा कब, जल्दी बताओ, बताओ बढ़ेगा कब और घटेगा कब? खींचूंगा तो घटेगा और बढ़ेगा कब, बताओ जल्दी से कमेंट करके।
कमेंट करके बताएंगे बढ़ेगा कब? क्या बात, बड़ा टाइम लगा रहे हो यार कमेंट करने में भी। सर मेरा जेई का पेपर है मई में, उसके बारे में अगर कोई विशेष राय हो तो प्लीज। हाँ नितेश नोटियाल, बहुत बच्चों का मई में पेपर है। I take one session regarding this, okay, so don't worry, मैं आपको बता दूंगा। चलो मैं बता देता हूं। आपको पता है कि जब आप लोग कॉम्प्रेशन करते हो ना, जब आप लोग किसी भी चीज को खींचते हो तो उसका एरिया हमेशा कम होता है। खींचने पे एरिया डिक्रीज होता है और कॉम्प्रेस करने पे आपका एरिया जो है वो हमेशा इंक्रीज होता है। ये बात तुम लोगों को याद रखनी है। तो यू कैन से दैट अगर मैं यहां पर ट्रू स्ट्रेस की बात करता हूं तो force upon A plus delta A होगा in case of compression, in case of compression. और अगर मैं बात करता हूं ट्रू स्ट्रेस की तो F upon A minus delta A होगा in case of tension. Compression के केस में तो वो बढ़ेगा, टेंशन के केस में कम होगा। हाँ, and also ladies and gentleman, you can take this in the senior man, uh, serious manner और यहां पर कह सकते हो कि आप लोगों का जो सिग्मा ई है और सिग्मा टी है उसका रिलेशन टेंशन केस में कैसा होने वाला है बताओ। सिग्मा ई बड़ा होगा कि सिग्मा टी बड़ा होगा? आपको पता है, देखो टेंशन में डिनोमिनेटर कम हो रहा है तो एक्चुअल बढ़ रहा है, तो मैं कह सकता हूं ना sigma E will be great, uh, less than that of sigma T in case of tension. और इसके केस में ये तो बढ़ता है ना, ये तो बढ़ता है ना कॉम्प्रेशन में, और अगर ये बढ़ गया तो ओवरऑल स्ट्रेस तो कम हो गया ना, तो आपका यहां पर लिख सकते हो ना कॉम्प्रेशन के केस में इंजीनियरिंग स्ट्रेस कम हो गया। चल, बहुत जरूरी, आपको ये चीजें आनी चाहिए, काफी जरूरी है, ठीक है। चल, सो छोटी सी बात मैंने आप लोगों तक कही। आगे मेरी बात आती है यहां पर, आज तो इंट्रोडक्टरी टाइप कह लो या एक बेसिक वर्जन कह लो, कल से प्रॉपरली समझ भी आ जाएंगी चीजें। आगे मेरी बात आती है कि आप लोगों के पास एक और क्वांटिटी आती है that is known to be as strain. आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ी होगी स्ट्रेन के बारे में, जिसको नहीं आता ना वो या तो लाइव चैट में लिख देना कि तुमको पता नहीं है ये चीज बता दो, और अगर आता है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं तो ऑफलाइन कमेंट में भी मेंशन कर सकते हैं बच्चे जो रिकॉर्डेड देखेंगे। आजकल मैं सबके कमेंट पढ़ रहा हूं। तो स्ट्रेन की अगर मैं बात करता हूं तो क्या होता है, ध्यान से सुनना। Change in configuration, change in configuration upon original configuration. अच्छा, कई बच्चे तो बड़े कंफ्यूज होते हैं, What do you mean by this term configuration? Configuration होती क्या है? Anything, anything related to that is called configuration. Example देता हूं मैं, मेरा कॉन्फ़िगरेशन क्या है? मेरा कॉन्फ़िगरेशन मेरा खुद का आपा, जैसा मैं हूं, और मेरा खानदान। कुछ भी चेंज होगा, मेरे कुछ भी चेंज होगा, मेरा नाम, मेरी सोच, मेरी आवाज, मेरा शरीर, मोटा पतला, मेरे चोट लग गई, मेरे खानदान में से किसी को कुछ हो गया, anything related to me, that is my configuration. अब आ जाओ ऑब्जेक्ट पे। ऑब्जेक्ट पे क्या होगा? आप लोगों के पास एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट की कॉन्फ़िगरेशन में क्या क्या आ सकता है? दो ही चीजें आती हैं, एक आता है इसका डायमेंशन, एक आता है इसका ओरिएंटेशन। डायमेंशन की जब मैं बात करता हूं तो वो होती है एलबीएच, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट। और ओरिएंटेशन की मैं बात करता हूं तो वो होता है एंगल। 360 डिग्री पे रखा हुआ है, 359 पे रखा हुआ है, नॉर्थ में रखा है, ईस्ट में रखा है, वो तो हो गई उसकी डायरेक्शन, एंगल। और डायमेंशन क्या हुई? एलबीएच। कुछ भी चेंज हो बॉडी का, वो कॉन्फ़िगरेशन चेंज होती है। तो एक बार को क्वेश्चन पूछा था, मैकेनिकल के पेपर का क्वेश्चन है ESE का, उन्होंने कहा था कि if the body is just placed in the north direction at some time, सुनना अच्छा question, if the body is just placed in the north direction at one time and another time I am just displacing it to the east direction without applying any force, क्या वहां पे स्ट्रेन आया? तो क्वेश्चन तो बेसिकली ये थोड़ा सा मॉडिफाइड था, बिना फोर्स अप्लाई किए तो आप उसकी डायरेक्शन को चेंज ही नहीं कर सकते, कॉमन सेंस है ना, हिलाने के लिए फोर्स तो चाहिएगा ना। तो वो क्वेश्चन थोड़ा अजीब था, लेकिन मैं कह रहा हूं अगर मैं फोर्स लगा के उसको मोड़ देता हूं और नॉर्थ से ईस्ट में ले आता हूं तो ओरिएंटेशन चेंज है, और ओरिएंटेशन जब चेंज होती है ना तो स्ट्रेन आता है, ठीक है। Anything change with respect to the body that causes strain, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन दो चीजों को लेकर चलता है, डायमेंशन एंड ओरिएंटेशन। छोटी सी बात याद रखेंगे। आगे मेरी बात आती है यहां पर कि स्ट्रेन से रिलेटेड ऐसी कोई खास बात बताने की जरूरत तो नहीं है ना, बच्चों वाली बात है। तो स्ट्रेन को लिखते कैसे हैं? एप्सिलॉन इसका सिंबल होता है, यूनिटलेस क्वांटिटी है ये, कुछ भी आप लोगों को इसमें देखने की जरूरत नहीं होती, बेसिक चीज है। आगे मेरी बात आती है यहां पर, बबलू कुमावत क्या हुआ, इतना हंस रहे हैं, क्या हुआ?
आगे मेरी बात आती है यहां पर एक और चीज बताता हूं। अब स्ट्रेन के बाद एक और छोटी सी बात जिसको हम लोग कहते हैं इलास्टिक मॉडुलस। डिटेल जो है ना इलास्टिक मॉडुलस की, वो मैं नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ाऊंगा। एक बेसिक चीज बता रहा हूं क्योंकि एक अच्छी चीज मैं आपको बताने वाला हूं। तो इलास्टिक मॉडुलस है क्या? Ratio of strength upon strain. Stress upon strain का जो रेशियो होता है उसी को आप लोग इलास्टिक मॉडुलस के नाम से जानते हो। बस इतना ही है अभी तो, बाकी डिटेल नेक्स्ट चैप्टर में है, अभी कुछ नहीं है उसकी। इलास्टिक मॉडुलस बताता क्या है तुम लोगों को, एक ही बात याद रखना, मैं प्रूफ भी करूंगा अभी। इलास्टिक मॉडुलस तुम लोगों को मटेरियल की ताकत के बारे में बताता है। जितना ज्यादा मटेरियल का इलास्टिक मॉडुलस होगा उतना ज्यादा आपका मटेरियल ताकतवर होगा। क्यों भाई, प्रूफ करें क्या, जरा समझते हैं। I am saying कि आप लोगों की एक बॉडी है और शुरू में मैंने तुम्हें बोला कि एक बॉडी के अंदर जितना स्ट्रेस लगाओगे उतना स्ट्रेंथ आता है। Action is equal to reaction but elastic limit के अंदर। ऐसा नहीं कि तुम तोड़ ही दो, ऐसा नहीं होता है ना। तो मैंने कहा भाई किसी भी बॉडी पे जितना ज्यादा स्ट्रेस होगा और स्ट्रेन आ नहीं रहा, मतलब बॉडी टूट नहीं रही, बॉडी डिफॉर्म नहीं हो रही, बॉडी हिल नहीं रही, मैं क्या कहूंगा भाई तुम कितना ही जोर लगा लो, बड़ी ताकत है यार, वो तो मुड़ ही नहीं रहा। अरे ये तो है ही नहीं ना, ये तो कम से कम है और ये ज्यादा से ज्यादा है, तो इलास्टिक मॉडुलस ज्यादा से ज्यादा है और स्ट्रेस जितना ज्यादा स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा। इसीलिए मैंने बोला elastic modulus is directly proportional to strength होता है। ये बात तुम लोगों को याद रखनी है, काफी काम की बात है, ठीक है। चल आगे लेडीज एंड जेंटलमैन, अब क्या होता है ना, एक और चीज बता देता हूं छोटी सी याद करने के लिए कि आप लोगों का एक और आता है जिसको हम लोग कहते हैं हुक्स लॉ। ग्यारहवीं कक्षा के टॉपिक है ये, तुमने पढ़ रखे हैं। जिस बच्चे को नहीं पता वो लिख देना लाइव चैट में, और ऑफलाइन कमेंट भी लिख सकता है, शर्म आ रही हो जैसे आपको ना। तो अभी मेरी बात आती है यहां पर कि हुक्स लॉ क्या होता है। बचपन में पढ़ाया गया था, Hooke's law said to me as stress is directly proportional to strain within the proportionality limit. इस, इस शब्द पर गौर देना जो मैं अभी बोल रहा हूं, ये आपका क्वेश्चन है, किसी पीएससी का है, मुझे ध्यान नहीं है किसका है, लेकिन आया था और ये बहुत तगड़ा क्वेश्चन बन गया था आगे जाकर। विद इन प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। अब मैं क्या बोल रहा हूं उसको समझना। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, बात आती है यहां से कि आप लोगों के पास एक मटेरियल है, अब ये है क्या ये पता है तुमको? जैसे आपके पास एक मटेरियल है, उस मटेरियल पे तुम किसी भी तरह का स्ट्रेस डालोगे और जब उस पर्टिकुलर स्ट्रेस के करस्पॉन्डिंग इस बॉडी में आने वाले स्ट्रेन को देखोगे तो तुम देखोगे कि इलास्टिक लिमिट के दौरान, इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर आप लोगों का ये मटेरियल सीधी रेखा से डिनोट किया जा रहा है। बस ये हुक्स लॉ है, ठीक है। अब आपको एक चीज तो पता होगी, पता है ना, मैं अभी थम्स अप करूंगा। अबे सचिन भाई दो मिनट का वेट करो, मैं बता चुका हूं नीट की क्लास के बारे में, और नीट की क्लास हो भी चुकी है आज, आप जाकर देख सकते हो श्रेष्ठ अकेडमी चैनल पर आपकी नीट की क्लास हो गई है, ठीक है। तो आपको एक चीज तो पता है, ये वाली अगर स्ट्रेस की एक पर्टिकुलर वैल्यू है सिग्मा, वो उठा के यहां लिख सकता हूं और स्ट्रेन को मैं ऐसा लिख सकता हूं। अगर मैं यहां पे एक एंगल खींच दूं थीटा, तो मैं लिख सकता हूं ना बेसिक है, क्या बुराई क्या है, tan theta is equal to what, sigma upon epsilon, और टेन थीटा क्या कहलाता है, स्लोप। <coughs> सॉरी, क्या आप लिख सकते हैं सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन, और ये क्या है, that is actually known to be as elastic modulus. तो मैं क्या लिखूंगा नोट करके, ये बेसिक चीज है, कोई खास बात नहीं है, ये खास तो लास्ट में लिखवाऊंगा, कोई खास बात नहीं है। ये क्या है, ये ये आप लोगों का कहलाया जाएगा इलास्टिक मॉडुलस। होता क्या है elastic modulus, actually defined as slope of sigma epsilon curve. Sigma epsilon curve का स्लोप है ये, बस छोटी सी बात, सीधी समझ में आ रही है ना बच्चों की बात। ओके, बड़ा प्यार कर रहे हो बच्चा है, नहीं खुशी से मेरे गाल फूले नहीं समारे इतना लव देखकर। चल ये क्लियर है, अभी एक बार कर दो यार, बहुत देर हो गई, समझ आया कि नहीं आया सभी बच्चे, जल्दी से कर दो, और थर्टी रह गए हैं मात्र, जल्दी कर देना, ठीक है। मैं पक्का गिफ्ट दूंगा, मेरी पहली क्लास है, मैं बड़ा खुश हूं आज कि मैं आप लोगों के लिए मदद करने के लिए मैं यूट्यूब पर आया, मैं बड़ा खुश हूं। जल्दी से civil engineering field work, Samuel तो पुराना स्टूडेंट है हमारा यार, जल्दी क्लियर है कि नहीं है? अब मैं कुछ नया पढ़ाने जा रहा हूं, उसमें दो तीन चीजें एक्स्ट्रा समझ आएंगी तुम लोगों को।
ओके चल बहुत बढ़िया। आगे मेरी बात आती है यहां पर, अगला मेरे पास बात आती है कि यार मूड तो रोज ही ठीक होता है, हुक्स लॉ हो गया। अब एक ना बहुत कॉमन मटेरियल है, अगर मैं सोम की बात करता हूं तो सोम के अंदर सबसे ज्यादा प्रेफरेंस दी गई है माइल्ड स्टील को। मुझे नहीं पता क्यों, बट माइल्ड स्टील को बड़ी प्रेफरेंस दी है। शायद इसका रीजन ये हो सकता है क्योंकि माइल्ड स्टील मैकेनिकल में भी बहुत ज्यादा यूज होता है मशीन बनाने के लिए, और हमारी Civil में तो बहुत ही होता है, तो दोनों जगह इसलिए बहुत अच्छा यूज होता है और दोनों में कॉमन सब्जेक्ट है, इसलिए इस स्टील को बहुत परखा गया, इस स्टील को अच्छे से देखा गया। तो हमने क्या करा, माइल्ड स्टील के लिए स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन का कर्व बनाया। ठीक है, हमने क्या करा है, स्ट्रेस वर्सेस स्टील का और स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन का कर्व बनाया है माइल्ड स्टील के लिए, और जनरली वो टेंशन बिहेवियर के लिए बनाया गया, जनरली वो टेंशन बिहेवियर के लिए बनाया गया है कि आपके पास एक स्टील का बार है और आप उसको खींच रहे हो, अगर आप उस स्टील के बार को खींचते हो तो खींचने पर उस स्टील के बार में क्या-क्या वेरिएशन तुम लोगों को देखने को मिल सकते हैं, क्या-क्या चीजें तुम लोगों के पास आ सकती है। इस पर्टिकुलर टॉपिक को एक बार एजम्पशन भी समझा देते। मैं समझा नहीं आ, कैसी एजम्पशन कह रहे हो नितेश, मैं समझा नहीं नितेश, एजम्पशन कैसी कह रहे हो? सोम के एजम्पशन देखो ऐसे पर्टिकुलरली मटेरियल में आएगा, जब आप लोग बेंडिंग स्ट्रेस पढ़ोगे तो एजम्पशन आएगा, शियर स्ट्रेस पढ़ोगे तो एजम्पशन आएगा। अभी प्रॉपर्टीज में कोई ऐसा एजम्पशन है नहीं, तो जबरदस्ती क्यों आ, मतलब ऐसे दिखाना ना। जी केशमा, how are you, बहुत पुरानी स्टूडेंट है। तो टेंशन बिहेवियर देखा गया बेसिकली आपका stress versus strain graph mild steel के लिए। अब दो तीन चीजें नहीं बताता हूं, उनको ध्यान रखेंगे। सबसे पहली बात तो आपको यह पता होना चाहिए कि इलास्टिक क्या होता है और प्लास्टिक क्या होता है। मैं आपको सच बता रहा हूं, कई बच्चों को तो पता ही नहीं होती, कभी काम नहीं अटके इसकी वजह से, लेकिन पता हो तो अच्छा लगता है। सॉइल मैकेनिक्स में तो शियर स्ट्रेंथ का चैप्टर है ना, पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है, लेकिन बच्चों से लास्ट में पूछा जाए ना इलास्टिक फेलियर और प्लास्टिक फेलियर, तो वो नहीं पता होता। बस आज बता रहा हूं और आज के बाद हर जगह पता होगी पक्का। इलास्टिक एक शब्द है जिसके लिए बोला जाता है कोई भी चीज अपनी ओरिजिनल प्रॉपर्टी को गेन कर ले, when body regains it, when body regains its original position, regains its original position after removal of load, after removal of load. तो आपने देखा होगा ढीचू ढीचू, दबाओ छोड़ो ऊपर आ जाता है, दबाओ छोड़ो ऊपर आ जाता है, वो चक्कू आता है, रबड़ होती है, खींचो तो खिंच जाती है, छोड़ो तो छूट जाती है, इलास्टिक होती है। अरे नाड़े ना, वो पजामे में डालने वाला इलास्टिक, इलास्टिक ही नाम है। तो इलास्टिक क्या होता है? ऐसी बॉडी जिसको खींचने पर खिंच जाए, छोड़ने पर वापस आ जाए, वो इलास्टिक है। लेकिन जिसके अंदर परमानेंट डिफॉर्मेशन आ जाए, when the body is under, when body is under permanent deformation, जब बॉडी के अंदर परमानेंट डिफॉर्मेशन आ जाता है तो आपकी बॉडी क्या होती है? आपकी बॉडी प्लास्टिक जोन में कहलाई जाती है। फिर वो क्या कहलाती है? प्लास्टिक। चल अब मैं क्वेश्चन पूछूंगा, ध्यान देना। अभी प्लास्टिक और इलास्टिक समझ आया? मेरी बात आती है यहां पर, बेटा 27 रह गए हैं, कर दे कैसे भी, मेरे को नहीं पता, लेकिन कर दे। आज, आज वो डिमांड है भाई, पहली क्लास है यार, लगना चाहिए ना हम भी सेंचुरी मार सकते हैं ना। मैं तो कह ही नहीं रहा कि तुम दुनिया भर का शेयर करो, मत करो, लेकिन ये डिमांड कर दो कैसे भी, पहली क्लास है आज। तो मैंने कहा कि इलास्टिक और प्लास्टिक समझ आया। अच्छा, नोट करके एक बात याद रख लो, ये तुमको किताबों में शायद मिले ना, कभी पेपर में ये सब आया तो है नहीं, बट फिर भी पता होना चाहिए तो अच्छा लगता है। आप लोगों का जो माइल्ड स्टील लिया गया है for testing, mild steel for testing under tension, आपकी जो माइल्ड स्टील ली गई है ना टेंशन में टेस्ट करने के लिए, वो, अ, बेसिकली कुछ स्पेसिफिकेशन रखती है अपने आप में। उसका डायमीटर कितना होगा, जो टेस्टिंग के लिए माइल्ड स्टील का बार लिया गया था, और डायमीटर कितना है उसका, आधा इंच, आधा इंच। और दूसरा आता है उसकी लंबाई कितनी है, 2 इंच। ये भी तुमको याद नहीं करना, मतलब ऐसा पेपर में आया नहीं है, लेकिन वैसे ही बता रहा हूं, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है तुम लोगों को। उसका लेंथ टू डायमीटर रेशियो कितना हो गया वो तुम निकाल लो यहां से, लेंथ टू डायमीटर 4 आ रहा है, देख लो यहां से करके देख सकते हो तो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है ना, वो सब पता होना चाहिए। आगे मेरी बात आती है यहां पर, अब आ जाओ उस पे, स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन कर्व पे। बेसिक से समझाता हूं, ध्यान करना कि आप लोगों के लिए अभी पेन होगा सबके हाथ में, पेन का ढक्कन, आप अपने पेन के ढक्कन को थोड़ा सा खींचो, थोड़ा सा खींचना, ज्यादा मत खींचना, थोड़ा सा खींचते ही आपका पेन का ढक्कन अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आ जाता है जब तुम उसको छोड़ते हो। कुछ नहीं, कोई भी ऐसी चीज जिसको तुमने खींचा और वो खींच गई और जब छोड़ा तो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आ गई, उस पर्टिकुलर चीज को क्या कहते हैं? इलास्टिक। यार इलास्टिक कहते हैं ना साहब।
मैंने कहा थोड़ा सा और खींचा, सुनियो मेरी बात को, थोड़ा सा पेन को और खींचा। अबे ये देख, क्या आप रोज रोज चैनल चेंज करते जा रहे हो? अरे यार कितने टाइम बाद तो मैं यूट्यूब पर आया हूं Civil Engineering के लिए, लगभग सात आठ महीने बाद तो मैं यूट्यूब पे Civil Engineering पढ़ाने आया हूं। और जेवियर आपकी ख्वाहिश पूरी कर दी है, ये मेरा परमानेंट चैनल है और ये मेरा अपना चैनल है, तो यहाँ से कहीं नहीं जा सकता। अगर कहीं गया तो यहाँ तो जरूर रहूंगा, है ना, कहीं गया तो यहाँ तो रहूंगा, यहाँ से कहीं नहीं जा रहा, ठीक है। अच्छा, तो इसी बात पे लाइक कर दे। तो मैंने कहा अब की बार आपने शुरू में खींचा, थोड़ा सा खींचा, छोड़ा, वापस आ गया, और खींच, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, हल्का हल्का सा खींचना है, हल्का सा खींचा, छोड़ा, वापस तो आ गया, लेकिन पता नहीं उसके चेहरे पे शिकस्त है। उसकी जो शेप है ना, पेन के ढक्कन की जो जेब में टांगते हैं साइड से, उसकी शेप हल्की सी मुड़ गई, निशान नहीं आया, वापस तो आ गया घर पे, लेकिन थका हारा आया, हल्का सा तुम देखोगे कि ढीला हो गया होगा, पक्का होगा भाई, बिल्कुल सीधा नहीं रहता, थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है, बट वापस तो आता है। अरे घर को तो आ रहे हैं ना, एक तो भाई सब घर को एकदम फ्रेश ताजगी के साथ, एक रात को थका हारा घर तो आ रहा है ना, इलास्टिक तो है, लेकिन पहले बढ़िया जैसा गया था वैसे आ गया, लेकिन बाद में जैसा गया था उससे थक के वापस आ रहे हैं, थोड़ा सा बेंड हो जाता है, हल्का सा टेढ़ा होता है। अब क्या कर रहे हैं, अब और खींच, अब की बार खींचेगा ना तो तुझे देखने को मिलेगा कि तेरे पेन पे सफेद निशान आ गया। आया कि नहीं आया जल्दी बता। तेरे पेन के ऊपर टॉप पे वो जहां से वो मुड़ता है वहां सफेद निशान आ जाता है। और सफेद निशान आने का मतलब क्या है? सफेद निशान आने का मतलब क्या है भाई? वापिस नहीं आता, छोड़ के देख ले, वो टेढ़ा रह जाता है, नहीं आता वापिस, अब नहीं आएगा। और सफेद निशान जब आ जाता है ना तो वहां ध्यान दियो, वहां ध्यान दियो कि तेरे को ऐसा एहसास होता है कि थोड़ा सा स्ट्रेस कम हो गया, मतलब जोर कम लगाना पड़ रहा है और वो खींच रहा है। प्रैक्टिकली दिमाग में आ रही है ना, दो तीन बच्चे थम्स अप कर दो, प्रैक्टिकली आना चाहिए। थोड़ा सा ऐसा लगता है उस पर्टिकुलर जोन पे थोड़ी सी लिमिट के लिए, थोड़ी सी दूर के लिए आपका वो पेन जोर कम लगाना पड़ रहा है और खिंच ज्यादा रहा है, जोर कम लगाना पड़ रहा है, खिंच ज्यादा रहा है। ये चार चीजें मैंने बताई है। सबसे पहले तो थोड़ा सा लगाया वापस आ गया, थोड़ा और लगाया वापस तो आया बट थक गया, तीसरे में सफेद निशान आ गया, चौथी बार में थोड़ा सा ऐसा लगा मेरे को कि वो खींच रहा है, और जब कोई चीज खींचती है तो जोर कम लगाना पड़ रहा है, खींचने के दौरान जोर कम लगाना पड़ रहा था। ये चार चीजें आ गई है, है ना। चलो मैंने कहा भाई अब इन चारों से पहले एक शब्द मैं समझा देता हूं, भूल गया था मैं बताना, जिसको अंग्रेजी भाषा में कहते हैं यील्डिंग। रटना मत कुछ भी, रटना मत, और लास्ट में मैं पूछूंगा रटा तो नहीं। एक शब्द आता है यील्डिंग, अंग्रेजी का वर्ड है। यील्डिंग का मतलब मैं एक ही चीज जानता हूं, एलोंगेशन। यील्डिंग का मतलब ही होता है एलोंगेशन। पूरी Civil Engineering में कहीं भी यील्डिंग शब्द लिखोगे ना, एलोंगेशन से मत लिखो इसको, इसको और अच्छे से याद करो। इसको लिखो आप लोग आउटपुट में बढ़ोतरी होना, इंक्रीमेंट इन आउटपुट। इसको लिखो आउटपुट इंक्रीज। अब आउटपुट कुछ भी हो सकता है, कुछ भी आउटपुट हो। जैसे आपने सुना होगा क्रॉप यील्डिंग, तो फसल की लंबाई बढ़ती है, आउटपुट बढ़ता है, क्रॉप यील्डिंग। अब यहां पर क्या है, पेन की ढक्कन की लंबाई बढ़ रही है, खींच रहे हो भाई, खींचने पे लंबाई बढ़ती है ना, लंबाई बढ़ रही है, आउटपुट बढ़ रहा है, यानी यील्डिंग हो रही है। तो वो चौथी बार में जब सफेद निशान आ गया था, वहां से लंबाई बढ़ना शुरू हो गया था और लंबाई बढ़ रही थी, उसको कहता हूं यील्डिंग जोन। क्या कहता हूं उसको मैं? उसको यील्डिंग जोन कहता हूं। और बाद की बात बाद में, अभी शुरू से ये पढ़ाता हूं। याद है मैंने क्या क्या बताया? सब पढ़ाऊंगा दोबारा से। आपने माइल्ड स्टील पे ये सारी चीजें करी, माइल्ड स्टील पे जब तुमने ये चीजें करी तो एक ग्राफ बनाया। अब वो ग्राफ कैसे कैसे बना ना, वो ग्राफ की पिक्चर यहां दिखा रखी है, समझाऊंगा मैं, ध्यान से सुनना, बहुत जरूरी चीज है। मैंने कहा सबसे पहले तुम लोगों को देखने को मिलेगा कि एक पर्टिकुलर ग्राफ है, वो एक पॉइंट तक जैसा गया था, ये तेरे भाई के अंदर फुल जोश भरा है, जिस एनर्जी से गया था उसी एनर्जी से वापस आ रहा हूं, देख ले, कोई दिक्कत ही नहीं है, आराम का मामला है। तो यहां तक क्या है, इलास्टिक तो पक्का है। आपने क्या बोला मेरे प्यारे बच्चे, आपको पता है इलास्टिक तो पक्का है। और उसके बाद दूसरा केस आ रहा था जो जा तो फुल ताजगी के साथ रहा था, बेबी बाय है, और आया तो बेबी को देख भी नहीं रहा, नहीं, ढीला पड़ गया। आ तो गया ना, जो वापस आता है वो इलास्टिक तो कहलाता है ना, हाँ कहलाता तो है। तो दो जोन आते हैं इलास्टिक जोन में, एक होता है लीनियरली इलास्टिक, एक होता है नॉन लीनियर इलास्टिक। क्यों बोला गया बताऊंगा। लीनियर इलास्टिक इसलिए बोला गया है कि आप लोगों का ये जब stress strain curve आप लोग बनाते हो तो ये सीधी लाइन जाती है, एक पर्टिकुलर लिमिट तक सीधी लाइन जाती है, उसके बाद हल्का फुल्का टेढ़ापन आ जाता है। मैंने बताया पेन का ढक्कन टेढ़ा हो जाता है, निशान नहीं आता, वापस आ जाता है, लेकिन टेढ़ा हो जाता है, ढीला हो जाता है। तो वो टेढ़ा जो हो रहा है ना, हल्का सा टेढ़ा होता है, ज्यादा नहीं, वो कहलाता है नॉन लीनियर इलास्टिक जोन। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक शब्द लिखाया था जिसमें मैंने कहा था प्रोपोर्शनैलिटी। और बेटा ये बहुत तगड़ी चीज पूछी गई थी तुमसे, हुक्स लॉ प्रोपोर्शनैलिटी में फॉलोड होता है, यानी लीनियर इलास्टिक जोन में फॉलोड रहता है, नॉन लीनियर में नहीं रहता कभी भी।
क्लियर है? आ गया। हाँ सभी पढ़ा देता हूँ मैं, यूट्यूब पर ही पढ़ा ना भी, सब पढ़ा दूंगा, टेंशन क्यों ले रहे हो यार। उसके बाद क्या हो रहा था, सफेद निशान आ रहे थे, आ रहे थे ना, सफेद निशान आ रहे थे तुम्हारे। तो अब सफेद निशान आ रहे थे तो क्या आ रहा है, बी के बाद देखो कर्व शुरू हो गया, बी के बाद ध्यान से देखो कर्व शुरू हो गया, हुआ कि नहीं हुआ, हो गया। तो इस पूरे के पूरे जोन को क्या नाम दोगे तुम लोग, इसको नाम दोगे यील्डिंग जोन। क्या कहोगे ladies and gentleman, this is actually known to be as yielding zone. अब इसमें दो बातें आती हैं, upper yield point, lower yield point, बाद की बात है, सब बेकार है। यील्डिंग जोन, एक यील्डिंग जोन कुछ हद तक खींच गया। देखो ध्यान से, इस यील्डिंग जोन को जूम करके यहां दिखा रहा है, ये जूम करके दिखा रहा है। ये जो यील्डिंग जोन है ना, इसमें दो पॉइंट है, एक है सी और एक है सी डैश। इस सी वाले को कहते हैं अपर यील्डिंग पॉइंट, जो बेकार की बात। असली में सी डैश तो एक ही केस में आता है जब इंपैक्ट लोड पड़ता है। इंपैक्ट समझते, घुमा के मारते हैं ना जब किसी के, कोई चीज एकदम से जब नीचे गिरती है, धक्का लगता है, बम, इंपैक्ट। तो इंपैक्ट के केस में तुम्हारे पास आता है सिर्फ अपर यील्डिंग, और कभी नहीं आता। इसीलिए अपर यील्डिंग तो बहुत ही कम देखने को मिलता है, इंपैक्ट पड़ता ही कितना है ना, तो लोअर यील्डिंग से ही काम चलता है, तो थोड़ा बहुत बात है। उसके बाद तुम ध्यान से देखोगे कि तुम लोगों के स्ट्रेन तो बढ़ रहा है, लंबाई तो बढ़ती जा रही है, लेकिन स्ट्रेस की वैल्यू जो पहले थी अब कम हो गई। आपके स्ट्रेस की वैल्यू कम हो गई, लंबाई बढ़ गई, यानी स्ट्रेस कम हो रहा है, स्ट्रेन बढ़ रहा है। क्या बन रहा है? ऐसा जोन जिसके अंदर स्ट्रेस कम होता है, स्ट्रेन बढ़ता है, उसको क्या कहते हैं? यील्डिंग जोन। लिखवा दूंगा अभी मैं। ऐसा जोन जिसके अंदर स्ट्रेस कम होता है। Jagmeet, how are you brother? और स्ट्रेन बढ़ता है उसको क्या कहते हैं? यील्डिंग जोन। आपको समझ आएगी नहीं आई? कहा आई। तो यील्डिंग जोन क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा, यील्डिंग में भी दो तीन चीजें लिख लो। यहां लोअर यील्डिंग पॉइंट पे जो स्ट्रेन आता है ना, उसकी वैल्यू कितनी होती है? 0.12%। और जो डी वाला लास्ट यील्डिंग जोन का पॉइंट है उस पे कितनी हो जाती है? 1.4%। मतलब आपका स्ट्रेन कितने से कितना बढ़ गया। यहां तो 0.12% है, यहां 1.4% है। इतना स्ट्रेन बढ़ गया सिर्फ यील्डिंग में। उसके बाद क्या हो रहा है? मटेरियल को एक हद तक तो खींचते हो, फिर तुम्हें ऐसा एहसास होता है कि थोड़ा बहुत खींच गया, अब और खींचने के लिए तुमको और जोर लगाना पड़ रहा है, अब जोर लगाना पड़ता है। तो अब मटेरियल अपनी थोड़ी बहुत ताकत गेन करता है, ताकत गेन कर रहा है तो स्ट्रेस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? स्ट्रेंथ बढ़ रही है तो स्ट्रेस भी बढ़ेगा ना। इस पॉइंट के बाद आपका मटेरियल अपनी स्ट्रेंथ को गेन करता है, फिर मैक्सिमम स्ट्रेस लगता है, जितना लग सकता है मैक्सिमम उतना लगता है। अब तुम भी ढीठ हो, तुमने लगा दिया, मैक्सिमम के बाद चीजें टूट जाती हैं, मैक्सिमम के बाद चीजें टूट जाती हैं। शीशा हो या दिल हो, टूट जाता है। बॉलीवुड तक सीमित है भाई, अगर Civil Engineering बॉलीवुड में काम करेगी तो लिख देगी, शीशा हो या कंक्रीट हो टूट जाता है, दिल अपना कहां टूटता है? पत्थर से मजबूत अपना दिल। सिविल इंजीनियर है मैं, तो मैंने क्या कहा, <clears throat> यहां पर स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। स्ट्रेंथ गेन करने वाले जोन को इधर क्या हो रहा है, आपकी स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं, यहां आपकी स्ट्रेंथ गेन हो रही है। इस जोन को नाम दिया जाता है स्ट्रेन हार्डनिंग जोन। यील्डिंग से लेके अल्टीमेट तक, यील्डिंग से लेके अल्टीमेट तक जो जोन आता है उसको स्ट्रेन हार्डनिंग कहते हैं। क्यों? क्योंकि स्ट्रेंथ गेन करता है, स्ट्रेन हार्ड हो रहा है। अच्छा, जो हार्ड होता है मतलब क्या होता है भाई, बंदा हार्ड है यार। हार्ड का मतलब क्या है? स्ट्रेंथ, ताकत है ना। मतलब काले पीले जो होते हैं पता है हार्ड होते हैं। देखा तुमने वो यार, मतलब साठ साठ साल के बुड्ढे बढ़िया पंद्रह बीस पुशअप लगा देते, रोड पे चलते फिरते। काले पीले की बात कर रहा हूं मैं, स्ट्रेन हार्ड है, ठीक है ना। तो आगे मेरी बात क्या आ रही है, अब अल्टीमेट के बाद ओवरलोड लगाओगे तो क्या होगा, टूट ही जाएगा। ओवरलोड लगाओगे तो क्या होगा, टूट जाएगा, खत्म। ये आता है फ्रैक्चर पॉइंट, इसको हम लोग नाम देते हैं फ्रैक्चर पॉइंट। अब जल्दी से मेरे को थम्स अप करो भाई, प्रॉपर तरीके से समझ आया कि नहीं आया, और जो नहीं आया वो मेरे से पूछो जल्दी, क्योंकि अब मैं वो लिखवाने वाला हूं जो किताब में नहीं मिलेगा। जल्दी से जल्दी बताओ समझ आया कि नहीं आया सारे बच्चे। देवेंद्र कुमार नयन, जल्दी। अच्छा मैं एक चीज और कह रहा हूं, शेयर कर देना यार थोड़ा सा, मतलब अच्छा लगता है मुझे भी और आपको भी, ठीक है। कंटेंट पसंद आए, पढ़ाने का तरीका पसंद आए तो ही शेयर करना, नहीं तो नहीं करते, ठीक है। आ, चल अब मैं कुछ चीजें लिखवा देता हूं तुम लोगों को, काम आएंगी। सबसे पहली चीज तो आप लोगों के पास एक वर्ड आया था that is known to be as yielding. सबसे पहले तो आपके पास एक वर्ड आया था that is called to be as yielding. क्या हो गया ये यील्डिंग? क्या था? जिसमें आपके स्ट्रेस की वैल्यू तो कम होती है लेकिन आपके स्ट्रेन की वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, जिसके कारण यील्डिंग होता है। यील्डिंग का स्ट्रेन कहां से कहां तक लाई करता है, स्ट्रेन रेंज कितनी रहती है यील्डिंग के अंदर, 0.12% से 1.4% के बीच रहती है। उसके बाद आपके पास एक और जोन आया था that is known to be a strain hardening zone या अल्टीमेट पॉइंट। अल्टीमेट पॉइंट कौन सा पॉइंट है?
जिसमें तुम लोगों को मैक्सिमम स्ट्रेस देखने को मिलता है। मैक्सिमम स्ट्रेस पॉइंट को अल्टीमेट पॉइंट का नाम दिया गया। यील्डिंग से अल्टीमेट के बीच को क्या कहते हो? यील्डिंग टू अल्टीमेट जोन क्या कहलाया जाता है? That is actually known to be as what? That is known to be as strain hardening zone. Are you getting ladies and gentlemen? Important है, याद रखिएगा, स्ट्रेन हार्डनिंग जोन। उसके बाद आप लोगों का कहलाया जाता है अल्टीमेट टू फ्रैक्चर, इसको हम लोग कहते हैं नेकिंग जोन। नेकिंग क्यों कहते हैं? नेकिंग का मतलब होता है डिक्रीमेंट इन क्रॉस सेक्शन। यहां पर आपका एरिया बहुत कम हो जाता है जनाब, यहां एरिया आपका बहुत कम हो जाता है। अब देखो ना, गर्दन कितनी पतली है, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया कम है ना, इसलिए नेकिंग कहते हैं। अच्छा, दो चीजें और इंपॉर्टेंट कि आपका अल्टीमेट पे कितना स्ट्रेन आता है, इस पर्टिकुलर वैल्यू पर कितना स्ट्रेन आता है। यूपी उत्तर प्रदेश नहीं है, अल्टीमेट है, अल्टीमेट पॉइंट 20%, और फ्रैक्चर पॉइंट पे माइल्ड स्टील के लिए कितना स्ट्रेन आता है, 25%। ठीक है, ये याद रखना। अच्छा, कई बच्चों को ये भी नहीं पता। हाँ बेटे, तुम्हारी स्पीड से तो देखने से लग रहा है मेरे को रात भर पढ़ाना पड़ जाएगा, मतलब जिगरा ना करा तुमने, पूरे ना करे हैं। चलो कोई बात नहीं, फिर भी तो अपने भाई बंधु हो तुम, कोई बात नहीं, जितने करे उतने में खुशी। अभी ये ये चीज समझ आई। अब बच्चों को ये भी बहुत कंफ्यूजन होती है, स्ट्रेन का मतलब नहीं समझ आता। मैं समझा देता हूं इसका मतलब क्या होता है। मान लो आपके पास एक रॉड है, वो रॉड 100 सेंटीमीटर की है, आपने इस रॉड को खींचने की कोशिश करी और ये रॉड आफ्टर इलोंगेशन जो है 25 सेंटीमीटर इलोंगेट होगी, 25 सेंटीमीटर इलोंगेट होगी, तो जो स्ट्रेन कहलाएगा वो कितना होगा, 25 अपॉन सौ इंटू सौ, परसेंटेज में चेंज करोगे ना तो ये हो गया 25%, समझे? तो स्ट्रेन क्या है, जितनी आपकी ओवरऑल लेंथ है उस ओवरऑल लेंथ का 25% ऑफ द लेंथ इंक्रीज होना, that is called percentage strain. समझना, मतलब कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चार, अभी अच्छा लगा, पहला सेशन था, बच्चे कम थे, धीरे धीरे आप लोग बता देना और सबको शेयर करना, क्योंकि I want that maximum number of student should have to connect with us, because we are here to provide you the quality, we are here to provide you the content, we are here to provide you everything. अब कुछ कॉमन बातें मैं आप लोगों को बता देता हूँ टॉपिक से अलग हटके। सबसे पहली चीज जो आप लोगों तक मेरी तरफ से पहुंचनी चाहिए वो क्या है, एक तो पहले ये भी लिखो नोट करके कि इसकी स्ट्रेंथ कितनी होती है माइल्ड स्टील की।
Strength of mild steel ढाई सौ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। वैसे तो मैं धीरे धीरे कल करवा दूंगा ये सब। अभी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में हमारी ऐप का लिंक मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिलेगा आपको, हमारी Shreshth classes की हमारी ऐप है, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। इसकी जो नोट्स है, ये जो नोट्स हैं प्रॉपरली, वो आपको हमारी ऐप पे फ्री कंटेंट में अवेलेबल हो जाएंगे, ऐप में फ्री कंटेंट में अवेलेबल हो जाएंगे सारे नोट्स, ठीक है। आप देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं लगेगा उसका, फ्री कंटेंट में रहेगा वो, फ्री स्टडी मटेरियल करके मिल जाएगा। दूसरा, आपके पास ये जो ऐप के अंदर कल से आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस मिला करेगी हमारी तरफ से, कल से आप लोगों को हमारी तरफ से जो क्वेश्चन प्रैक्टिस मिलेगी वो भी ऐप के अंदर मिल जाएगी आप लोगों को फ्री। और दूसरा क्वेश्चन प्रैक्टिस सीबीटी पैटर्न पे, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना सीबीटी पैटर्न, वैसे ही बिल्कुल पैटर्न वाइज आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी तरफ से क्वेश्चन मिलेंगे कल से, आज से नहीं कल से मिलेंगे, आज सेट कर दूंगा सारे। तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको टेस्ट मिलेगा ट्वेंटी क्वेश्चंस का, आप बीस question free of cost attempt कर सकते हो। इसमें डिटेल्ड सॉल्यूशन, प्रॉपर आंसर सब कुछ आपको मिलेगा और लास्ट में आपको रैंकिंग भी मिलेगी। तो ये कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा आप लोगों को फ्री टेस्ट में। आप ऐप को खोलेंगे ना, तो ऐप को ओपन करने के बाद वो साइड में जो तीन डॉट आती है, वो साइड में आता नहीं है मेन्यू बॉक्स, तो मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो वहां होगा फ्री टेस्ट। फ्री टेस्ट पे क्लिक करोगे आपको दिख जाएंगे, ठीक है। बहुत सारे टेस्ट अभी भी अवेलेबल है, आप कर सकते हैं। दूसरी बात आती है यहाँ पर कि नोट्स मिल गए आप लोगों को, आप लोगों को हमारी तरफ से क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कल मिल जाएंगी और टेस्ट तो अभी भी अवेलेबल है, जाके आप अटेम्प्ट कर सकते हो। लिंक ऐप का डिस्क्रिप्शन के अंदर है। अभी चल रहा है बैसाखी सीजन, टीम की तरफ से आया था <coughs> बैसाखी सीजन। बैसाखी के उपलक्ष्य में आप लोगों को जो हमारे कोर्स की कॉस्ट है वो अट्ठाईस सौ रुपये है, लेकिन अभी ये कॉस्ट आप लोगों को दो हजार की पड़ेगी, ये कॉस्ट आप लोगों को दो हजार की पड़ेगी और आपको कोड लगाना है बैसाखी, ठीक है। आपको कोड लगाना है बैसाखी। दो हजार का ओवरऑल कोर्स आपको पड़ेगा, जिसमें एक साल की वैलिडिटी होती है, सभी सब्जेक्ट के नोट्स, सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन बैंक, सभी सब्जेक्ट का one liners free of cost मिलेगा, वन लाइनर भी, तो सब कुछ ही मतलब मटेरियल आपको मिलेगा ही वो तो। तो आप अट्ठाईस सौ की जगह दो हज़ार में ये अवेल कर सकते हैं, एक हफ्ते के लिए शायद ये ऑफर वैलिड है। बैसाखी कोड लगा के ऐप में आप इसको खरीद सकते हैं। मेजर सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूँ, डिस्क्रिप्शन एक बार आप पढ़ सकते हैं ऐप का, जिसमें रीजनिंग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। एक्स आ, मतलब एक्स नहीं कहूँगा, मेंस दो तीन बारी क्वालिफाई कर रखा है उन्होंने जो आपको रीजनिंग पढ़ाएंगे, आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। सो फिलहाल मैं चलना चाहता हूँ। और हाँ एक चीज और, लोअर यील्डिंग पॉइंट कौन से लोड पर आता है? नॉर्मल जो लोड लगता है ना आपका, टेंसाइल लोड जब लगता है बॉडी का, तो टेंसाइल हो चाहे कॉम्प्रेसिव हो, दोनों ही लोड पे आप लोगों को लोअर यील्डिंग पॉइंट मिलेगा। अपर यील्डिंग पॉइंट सिर्फ केशमा आपको कब मिलता है? जब आप इंपैक्ट लोड लगाते हैं, ठीक है, नहीं तो एक ही यील्डिंग पॉइंट होता है हमेशा। ओके, अभी बात आती है यहां से आ, कि हो सके तो अपने अपने स्टेटस पे क्लास को लगा दीजिएगा, थोड़ा सा बच्चा आएगा देखेगा तो अच्छा लगेगा, बस, ठीक है। मैं बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए डेली क्लास ला रहा हूँ और ये स्मार्ट बोर्ड अरेंज करना मेरे लिए एक अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है, तो मैंने बहुत मुश्किल से अरेंज करवा रखा है, तो आप कर सकते हैं, ठीक है। Thank you for continuously watching me. जय हिंद, जय भारत। और अगर रेगुलर अपडेट्स चाहते हैं तो Shreshth classes को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए, लाइक करिए, जितना हो सके तो कमेंट भी कर सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो। I will always there to help you. मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लिख सकते हैं, अगर आ, और कोई प्रॉब्लम आती है तो you can contact me as well on this number. This is my contact number nine five six zero nine six nine six four zero, ठीक है, तो you can save it. Also description देख लेना वीडियो का, दो तीन चीजें और मिल जाएंगी, हमारा Telegram group, हमारा इंस्टा, सब।